हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप सब लोग अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। आज की वीडियो में हम लोग एक्सरसाइज 3F को सॉल्व करेंगे। इसके जितने भी प्रॉब्लम्स दिए गए हैं इसमें हम लोग सभी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो RS Aggarwal की ये किताब है class 8 की मैथ की, ठीक है। और इस बुक से हम लोग अभी एक्सरसाइज 3F को सॉल्व करेंगे। इसमें क्या है कि ये square and square root chapter से है, जिसमें ये जो प्रॉब्लम्स दिए गए हैं इसमें हम लोग को स्क्वायर रूट निकालना है, बट ये डेसिमल नंबर्स के हैं, ठीक है। तो आप अगर पिछली वीडियोस को नहीं देखा है आपने तो उन वीडियोस को आप देख लें, ताकि आपको वो जो मैंने उसमें मेथड बताया है वो आपको सही तरीके से समझ में आ जाए और इस वीडियो को आप जो है आसानी से समझ सकें, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। 3F के प्रॉब्लम नंबर फर्स्ट में दिया गया है कि स्क्वायर रूट ऑफ 1.69 निकालना है, ठीक है। तो देखिए पहला क्वेश्चन है कि आपको निकालना है स्क्वायर रूट ऑफ 1.69, ठीक है। तो आपको जनरल जो आप जैसे पहले निकालते थे होल नंबर का, आपको वैसे ही निकालना है, बट इसमें थोड़ा सा आपको ये ध्यान रखना है। वो क्या बातें आपकी आपको ध्यान में रखनी है कि देखिए 1.69 है, इसको आप दो तरीके से निकाल सकते हैं। पहले तो आप क्या कर सकते हैं कि इसमें जो फ्रैक्शन, इसको फ्रैक्शन में चेंज करके भी निकाल सकते हैं और इसको डायरेक्ट आप जो 1.69 है इसको आप ऐसे भी निकाल सकते हैं। तो डायरेक्ट कैसे निकालेंगे, 1.69 है तो इसका हम लोग लॉन्ग डिवीज़न मेथड इस्तेमाल करके इसका स्क्वायर रूट निकालेंगे, ठीक है। तो लॉन्ग डिवीज़न मेथड में आप कैसे करते थे, पहले आप क्या करते थे, इसको पेयर बना देते थे, ठीक है। और पेयर में जो हो जाता था दो का पेयर बनाते थे और जो नहीं पेयर बनता था जिसका उसके ऊपर भी एक बार दे देते थे, ठीक है। तो इसमें देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, जैसे 1 है तो 1 को 1 से मल्टीप्लाई करने पर 1 आएगा, ठीक है। यानी कि 1 का स्क्वायर 1 माइनस करेंगे तो ये कट जाएगा, कैंसिल हो गया, 6 9 उतार देंगे। अब देखिए चूंकि इंटीग्रल पार्ट खत्म हो गया हमारा, ठीक है, अब पॉइंट आ गया यहाँ पर, तो अब यहाँ भी पॉइंट दे देंगे, ठीक है। जहाँ पे आपका इंटीग्रल पार्ट खत्म हो जाएगा वहीं आपको पॉइंट लगा देना है यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पर जैसे आप पहले करते थे ये नंबर ऐड हो जाता था, 1 प्लस 1 2 हो गया, और यहाँ पर आपका हो गया 69। तो आप कौन सा नंबर रखेंगे जिसको गुना करने पर यूनिट प्लेस पर 9 आता है, तो आपको पता होगा कि 3 को अगर हम रखते हैं तो 3 3 ज़ा 9 होता है या 7 7 ज़ा 49, यानी कि 9 यूनिट प्लेस पर आ रहा है, ठीक है। तो 7 रखेंगे तो 7 2 ज़ा 14, वो ज़्यादा हो जाएगा, 3 डिजिट का नंबर आ जाएगा, इसलिए हम लोग 3 ही रखेंगे। 3 रखेंगे यहाँ, 3 रखेंगे यहाँ, तो कितना हो जाएगा, तेईस या उनहत्तर हो गया, ठीक है। और ये माइनस करेंगे तो ये कट जाएगा, ठीक है। तो अब आप देख रहे हैं कि आपका जो ये आ गया 1.3, यही आपका आंसर हो गया, ठीक है।
सेकेंड प्रॉब्लम में क्या कहता है इसमें, सेकेंड प्रॉब्लम में है thirty three point six four, square root of thirty three point six four, ठीक है। तो इसको आप बनाइए, कैसे बनाइएगा, देखिए thirty three point six four यहाँ लिखेंगे हम लोग, ठीक है, और इसका हम लोग लॉन्ग डिवीज़न मेथड इस्तेमाल करके हम लोग इसका स्क्वायर रूट निकालेंगे। तो यहाँ पर देखिए इसका पेड़ बन गया, इसका भी पेड़ बन गया, ठीक है। इसमें एक चीज़ आप ध्यान रखिएगा, अगर पॉइंट के बाद कोई ऐसा नंबर दिया गया है, पॉइंट के बाद जो आपका डेसिमल पार्ट है उसमें अगर कोई ऑड नंबर आ रहा है, जैसे इसमें तो पेड़ लग गया, लेकिन अगर मान लीजिए यहाँ पेड़ नहीं लगता तो हम ज़ीरो दे के उसको पेड़ बना सकते हैं, ठीक है। उस तरह का केस आएगा तो मैं उसमें आपको क्लियरली समझा दूंगा। अब यहाँ पर थर्टी थ्री है तो कौन सा नंबर यहाँ पर रखेंगे हम लोग, तो देखिए फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव और सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, तो हम लोग फाइव रखेंगे, ठीक है। तो फाइव यहाँ पर रखेंगे तो क्या आ जाएगा, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव हो गया, ठीक है। अब माइनस करेंगे तो तैंतीस में से पाँच पच्चीस गया, आठ हो जाएगा, ठीक है। और ये अब आपका सिक्स फोर उतार दीजिए यहाँ पर सिक्स फोर, ठीक है। अब ये पाँच और पाँच ऐड हो जाएगा तो कितना हो गया टेन, ठीक है। अब ये पाँच है, ये सॉरी यहाँ पर टेन है और यहाँ पर one eight hundred sixty four है, तो फोर लाने के लिए आपको क्या करना होगा यहाँ पर, तो आप जानते हैं कि अगर हम दो रखते हैं तो स्क्वायर करने पर यूनिट प्लेस पर चार आएगा, या अगर हम एट रखते हैं तो स्क्वायर करने पर यूनिट प्लेस पर फोर आएगा, ठीक है। तो अगर हम दो रखते हैं तो आप देखिए ये एक सौ दो बन जाएगा, एक सौ दो को दो से गुना करेंगे तो दो सौ चार आ जाएगा, जो कि बहुत छोटा हो जाएगा, तो इसलिए हम लोग एट रखेंगे, तो एट यहाँ भी रखना होगा। लेकिन एक चीज़ देखिए यहाँ पर तैंतीस होने के बाद पॉइंट आ गया, यानी कि ये इंटीग्रल पार्ट खत्म हुआ, पॉइंट आ गया, तो यहाँ बीच में आपको पॉइंट दे देना है, ठीक है। पहले मैंने बताया था यहाँ आपको पॉइंट दे देना है, जहाँ ये चीज़ खत्म हुआ इस पार्ट का वहीं आपको पॉइंट लगा देना है। अब क्या हो जाएगा, एक सौ आठ को जब आठ से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आठ सौ चौंसठ, ठीक है। अब माइनस कर दीजिएगा तो ये कैंसिल हो गया इसका सारा, ठीक है। अब ये कितना हो गया फाइव पॉइंट एट, ठीक है। तो आप यहाँ पे लिख दीजिएगा फाइव पॉइंट एट, ठीक है, ये आपका हो गया आंसर। थर्ड में क्या है one five six, one hundred fifty six point two two five. Third में क्या है one hundred fifty six point two five, ठीक है। तो इसका भी हम लोग वैसे ही करेंगे, one hundred sixty five point two five रखेंगे और उसके बाद हम लोग इसको लॉन्ग डिवीज़न मेथड इस्तेमाल करके इसका स्क्वायर रूट निकालेंगे। तो ये हमने पेयर बना दिया, ठीक है। अब वन का स्क्वायर वन होगा तो यहाँ पर रख दिया, माइनस करेंगे तो ये कट गया, फिफ्टी सिक्स उतार देंगे यहाँ पर, वन वन प्लस वन को जोड़ देंगे तो दो आ जाएगा। अब यहाँ पर तीन रखेंगे तो तेईस से उनहत्तर हो जाएगा, ठीक है। तो हम लोग दो ही रखेंगे, तो ये क्या हो जाएगा, बाईस दूनी चौवालीस हो गया, छः में से चार गया दो और पाँच में चार गया एक। अब ये दो पाँच उतार देंगे, चूँकि ये दो पाँच पॉइंट के इधर है तो यहाँ भी पॉइंट रख देंगे, ठीक है। जैसे ही पॉइंट के इधर का नंबर उतारिएगा यहाँ पर पॉइंट डाल दीजिएगा, ठीक है। अब ये दो प्लस दो यहाँ पे जोड़ दीजिए तो चार दो, ठीक है। अब यहाँ पर 1225 है तो पाँच लाने के लिए पाँच ही रखना होगा, तभी तो यूनिट प्लेस पर पाँच आता है। तो पाँच रखेंगे यहाँ, तो यहाँ भी पाँच रखना होगा। अब गुना कर दीजिए तो पाँच पच्चीस हो गया, पाँचों का बीस दो बाईस हो गया, अब पाँच दूना दस दो बारह हो गया, ठीक है। माइनस कर दीजिएगा तो ये सबका सब कट जाएगा। तो आपका आंसर कितना हो गया, ट्वेल्व पॉइंट फाइव, ठीक है। चौथा में है seventy five point six nine, seventy five point six nine. तो सेम ऐसा इसमें भी करेंगे हम लोग, seventy five point six nine यहाँ रखेंगे और इसका लॉन्ग डिवीज़न करेंगे। तो यहाँ से ये पेयर बना दिया। अब सेवेंटी फाइव है तो कितना हो जाएगा, एट एट ज़ा सिक्सटी फोर, नाइन नाइन ज़ा एट्टी वन होता है, तो एट एट ज़ा सिक्सटी फोर रखेंगे यहाँ पर, ठीक है। एट एट ज़ा सिक्सटी फोर होता है, पाँच में चार गया एक, सात में छः एक, और यहाँ पर आ जाएगा छः और नौ, और आठ में आठ ऐड कर दीजिए तो कितना हो जाएगा सोलह। अब यहाँ पर कौन सा नंबर रखेंगे, देखिए नाइन लाने के लिए थ्री रखना पड़ेगा तो थ्री थ्री ज़ा नाइन होगा, या फिर सेवन रखना होगा तो सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन आ जाएगा, ठीक है। तो अगर हम लोग थ्री रख देते हैं तो सोलह तीन अड़तालीस हो जाएगा, जो कि क्या होगा हमारा थ्री डिजिट नंबर आ जाएगा। अब गुना करके चेक कर सकते हैं, तो इसलिए हम लोग सेवन रखेंगे, ठीक है। ये तो आप अप्रोक्सीमेशन अप्रोक्सीमेशन से देख सकते हैं कि यहाँ पर थ्री रखना होगा या सेवन, ठीक है। बट थ्री और सेवन कैसे डिसाइड होगा, इसकी वजह से डिसाइड होगा कि लास्ट यूनिट प्लेस पे कौन सा नंबर आना चाहिए, कौन सा डिजिट। तो अब सेवन यहाँ भी रखिएगा, चूँकि ये सिक्सटी नाइन पॉइंट की इधर है तो यहाँ पर हम लोग पॉइंट रख देंगे, ठीक है। अब सेवन यहाँ पर रख दीजिए तो सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, सेवन सिक्स जा forty two plus four forty six, seven one जा seven plus one sorry four eleven हो गया। माइनस कर दीजिएगा तो ये कैंसिल हो गया, ठीक है। तो आपका आंसर हो गया एट पॉइंट सेवन, ठीक है। पांचवा में है नौ पॉइंट आठ पाँच नौ छः, nine point eight five nine six, इसका आपको स्क्वायर रूट निकालना है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे nine point eight five nine six और इसको लॉन्ग डिवीज़न करेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर पहले पेयर लगा दीजिए और ये पेयर नहीं लगेगा तो इसके ऊपर एक बार लगा दीजिए, ठीक है। थ्री से लगाएगा तो थ्री थ्री ज़ा नाइन हो गया, ठीक है। माइनस कर देंगे तो ये कट जाएगा। एट फाइव उतार देंगे यहाँ पर। अब थ्री है तो थ्री प्लस थ्री कितना हो जाता है, सिक्स। अब यहाँ पे एट्टी फाइव है तो ये एट्टी फाइव चूँकि पॉइंट किधर आया है, ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग पॉइंट रख देंगे। अब 85 है तो यहाँ पर हम लोग अगर वन रखते हैं तो आप देखिए वन रखेंगे तो इकसठ का इकसठ हो जाएगा, दो रखेंगे तो बासठ दूना एक सौ चौबीस हो जाएगा, जो कि बड़ा हो जाएगा इससे, इसलिए हम लोग एक ही रखेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो कितना हो जाएगा इकसठ, अब पाँच में से एक गया चार, आठ में से छः गया दो, अब इसको उतार देंगे, नौ छः को उतार देंगे एक साथ। अब ये एक जो लास्ट में था इसको हम लोग ऐड कर देंगे तो बासठ हो गया। अब यहाँ पर देखिए छः है तो यूनिट प्लेस पर छः है तो ये आपको इंडिकेट करेगा कि यहाँ पर आपको फोर या सिक्स रखना होगा, ठीक है। तो फोर रखेंगे और सिक्स, तो सिक्स रखेंगे तो सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स हो जाएगा, यानी कि ज़्यादा हो जाएगा, इसलिए हम लोग फोर रखेंगे। तो फोर यहाँ भी रखना होगा, फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर टू जा एट प्लस वन नाइन हो जाएगा और फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर हो जाएगा, ठीक है। और ये आप माइनस करेंगे तो क्या हो जाएगा, कैंसिल सारा का सारा ज़ीरो हो जाएगा। अब ये आंसर आपका आ गया थ्री पॉइंट वन फोर, ठीक। सिक्स में है ten point zero four eight nine, ठीक है। तो ये आपको निकालना होगा ten point zero four eight nine, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या करना होगा, देखिए ten point zero four eight nine का जब आप लॉन्ग डिवीज़न करेंगे तो आपको यहाँ पर पहले पेड़ लगाना होगा, ठीक है। अब थ्री थ्री ज़ा नाइन हो गया, माइनस कर दीजिएगा तो वन, अब पॉइंट है, पॉइंट का पहले वाला जो काम हो चुका है, अब पॉइंट के इधर वाला उतारना है ज़ीरो फोर, तो यहाँ पर आप पॉइंट दे दीजिए, ठीक है। अब यहाँ पर थ्री और थ्री को ऐड कर दीजिएगा तो सिक्स हो जाएगा, और यहाँ पर आप अगर टू रखते हैं तो बासठ दूनी चौ एक क्या हो जाएगा, एक सौ चौबीस हो जाएगा, ठीक है। तो इसलिए हम लोग वन रखेंगे, यहाँ भी वन रखेंगे, ठीक है। तो कितना हो गया ये, ये हो गया आपका सिक्सटी वन, माइनस कर दीजिएगा तो चार में से गया तीन, दस में से हो गया चार, अब ये आठ नौ उतार दीजिए और एक को ऐड कर दीजिए तो बावन बासठ हो गया। अब यहाँ पर नाइन इंडिकेट कर रहा है कि यहाँ पर आपको सात रखना है, ठीक है। तीन भी रख सकते हैं, बट तीन रख के चेक कीजिएगा तो आप देखिएगा इससे बहुत ज़्यादा कम आ जाएगा, तो सात रखेंगे यहाँ पर तो कितना हो जाएगा, सात सत्ते उनचास, सात दूनी चौदह, चार अट्ठारह और सात छक्के बयालीस एक तैंतालीस, माइनस करेंगे तो ये कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो आपका आंसर किस कितना हो गया, थ्री पॉइंट वन सेवन, ठीक है। चलिए सेवन में है वन पॉइंट जीरो एट सिक्स, इसका निकालिए आप, तो देखिए वन पॉइंट जीरो एट सिक्स का जब आप लॉन्ग डिवीज़न करेंगे तो क्या होगा, यहाँ पर पेयर लग जाएगा तो वन को स्क्वायर करना पड़ेगा, तो वन माइनस कीजिएगा तो ये ज़ीरो हो जाएगा। अब ये ज़ीरो एट उतार दीजिए, चूँकि ये ज़ीरो एट पॉइंट के इधर आए इसलिए यहाँ पर पॉइंट आपको लगा देना है। अब वन प्लस वन कितना होता है, टू। अब यहाँ अगर वन भी रखते हैं तो आपका क्या होगा, इक्कीस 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 हो जाएगा, जो कि बड़ा हो जाएगा, इसलिए हम लोग यहाँ पर ज़ीरो रखेंगे तो यहाँ भी ज़ीरो रखेंगे और इस ज़ीरो की वजह से ये वन सिक्स यहाँ पर नोट कर देना है। अब क्या हो जाएगा, क्योंकि हमने ज़ीरो रखा था, इधर भी ज़ीरो रखा था, अब देखिए यहाँ पर कौन सा नंबर रखेंगे, तो आप देख रहे हैं यहाँ पर सिक्स है, तो यहाँ पर सिक्स रख सकते हैं या फोर रख सकते हैं। सिक्स रखेंगे तो ज़्यादा हो जाएगा, आप देख लीजिए गुना करके, तो फोर ही रखेंगे, फोर यहाँ पर रखेंगे। अब दो सौ चार को चार से गुना कर दीजिए, चार चौका सोलह, चार और चार दूना आठ हो गया, ठीक है। माइनस कीजिएगा तो ये कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो आपका आंसर कितना हो गया, वन पॉइंट ज़ीरो फोर, ठीक है, यही आपका आंसर है। एट में कितना है, zero point two nine one six, तो इसका निकालिए square root of zero point two nine one six. तो ये आप कैसे कीजिएगा इसको देखिए, सेम वैसे ही काम करना है, ठीक है। यहाँ पर देखिए पहले कौन आ रहा है, ज़ीरो, तो यहाँ भी ज़ीरो रखेंगे हम, ठीक है। तो ज़ीरो ज़ीरो कर दिया तो कैंसिल, ठीक है। अब ये ज़ीरो ऐड कर दीजिए तो ज़ीरो ही हो जाएगा। ट्वेंटी नाइन उतार दीजिए, चूँकि पॉइंट के बाद है तो पॉइंट रख दीजिए। अब ये टू नाइन कैसे आएगा, अगर हम यहाँ पर फाइव रख देते हैं, ठीक है, तो फाइव फाइव से कितना होता है, ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, ठीक है। माइनस कर दीजिएगा तो ये फोर हो जाएगा और वन सिक्स उतार दीजिए। अब पाँच में पाँच जोड़ दीजिए तो कितना होगा, दस। अब यहाँ पर देखिए छः है तो हम लोग यहाँ पे चार रखेंगे तो चार चौका सोलह होता है, चार चौका सोलह, चार एक चार, ठीक है।
माइनस कर दीजिएगा तो ये कैंसिल हो गया, यानी कि zero point five four answer हो गया आपका, ठीक है। चलिए नाइन में कह रहा है evaluate root under three up to two places of decimal. एक चीज़ आपको इसमें बता दूं पहले, देखिए यहाँ पर जो भी है पॉइंट के बाद देखिए सब का सब क्या है पेयर में है। अगर पेयर में नहीं होता तो हम जो ज़ीरो होता जितना, मान लीजिए अगर तीन होता तो हम एक ज़ीरो रख के उसको पेयर में बना सकते थे। अगर पाँच में होता तो हम एक ज़ीरो रख के छः अंक बना के उसको हम पेयर बना सकते थे, ठीक है। तो इस तरीके से आप कीजिएगा। अब यहाँ पर रूट थ्री है, इसमें up to two places of decimal निकालना है, ठीक है। यानी कि रूट तीन का जो मान है वो आपको दो प्लेसेस निकालना है, डेसिमल के दो अंकों तक निकालना है। तो जब दो अंक रहेगा तो आपको तीन अंक का निकालना होगा, तीन अंक तक, और उसको राउंड ऑफ कर देना होगा। अगर तीन प्लेसेस रहता तो चार अंकों तक निकालते और उसको राउंड ऑफ कर देते, एस्टिमेट कर देते, जो आपने सीखा होगा पहले। तो रूट थ्री का कैसे निकालेंगे, देखिए नाइन में आपका क्वेश्चन कह रहा है कि आपको निकालना है रूट अंडर थ्री की वैल्यू, ठीक है। तो रूट अंडर थ्री की वैल्यू निकालने के लिए आप यहाँ पर लिखिएगा थ्री, ठीक है। अब थ्री लिख के तो क्या करेंगे हम लोग, पॉइंट दे देंगे, और चूंकि आपको तीन अंकों तक निकालना है, थ्री डिजिट्स का निकालना है, थ्री डेसिमल थ्री प्लेसेस तक निकालना है आपको, तो तीन प्लेसेस निकालने के लिए आपको यहाँ पर थ्री पेयर्स ऑफ ज़ीरो डालने होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर थ्री पेयर्स ऑफ ज़ीरो आप डाल दीजिए, ठीक है। देखिए इससे इसकी वैल्यू में कोई फ़र्क नहीं आएगा, ठीक है। अब इसको लेकिन हम लोग इसका लॉन्ग डिवीज़न अब कर सकते हैं, ठीक है। पेयर लगा दीजिए यहाँ पर। पेयर लगाने के बाद जब आप देखेंगे कि ये थ्री है तो आप यहाँ पर क्या रखेंगे, वन रखेंगे। तो वन आप रख के यहाँ पर जब माइनस करेंगे तो तीन में से गया दो हो जाएगा, और ये दो ज़ीरो पेयर्स में है तो यहाँ पर आ जाएंगे। अब वन प्लस वन कितना होगा, टू। अब यहाँ पर कौन सा नंबर रखेंगे आप, ठीक है। देखिए ध्यान से कि अगर हम आप यहाँ यहाँ पर अगर हम लोग रख देते हैं सिक्स, तो जब आप सिक्स यानी कि छब्बीस हो गया, छब्बीस को जब छः से गुना कीजिएगा तो कितना हो जाएगा, एक सौ छप्पन हो जाएगा, ठीक है। लेकिन आप अगर यहाँ पर रखते हैं सात, और जब सात रखेंगे तो सत्ताईस बन जाएगा ये, तो सत्ताईस को जब सात से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ नवासी। तो हम लोग क्या रखेंगे यहाँ पर, सात रखेंगे। अगर हम आठ रख देंगे तो अट्ठाईस बन जाएगा ये, अट्ठाईस को जब आठ से गुना करेंगे तो दो सौ चौबीस आ जाएगा, तो जो ज़्यादा हो जाएगा, इसलिए हम लोग सात रखेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो सात रखेंगे यहाँ, तो यहाँ भी हम लोग को सात रखना होगा। लेकिन चूंकि पॉइंट ख़त्म हो चुका है, पॉइंट के पहले वाला जो डिजिट था वो ख़त्म हो चुका है, अब उसके बाद हम लोग यूज़ कर रहे हैं डिजिट्स को, तो यहाँ पर पॉइंट डाल दीजिएगा, ठीक है। अब सत्ताईस सत्ते कितना होगा, सात सत्ते उनचास, सात दूनी चौदह चार अट्ठारह, ठीक है। तो माइनस कर दीजिएगा तो कितना होगा, दस में से नौ गया एक, और नौ में से आठ गया एक, और एक में से एक गया कट गया यहाँ पर, ठीक है। अब ये दो, ये वाला ज़ीरो उतर जाएगा यहाँ। अब सात इसमें ऐड कर दीजिए तो कितना हो जाएगा, सात सात चौदह के चार हासिल एक, चौंतीस हो गया यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पर कौन सा नंबर रखेंगे, तो देखिए चौंतीस है तो आप चौंतीस में अगर आप लगा देते हैं मान लीजिए तीन, तो कितना बन गया, तीन सौ तैंतालीस हो गया। यहाँ पर अगर आप रख दीजिएगा तीन चार, तीन चार है, यहाँ पर अगर हम तीन रख देते हैं तो कितना बन गया, ये तीन सौ तैंतालीस हो गया। और तीन सौ तैंतालीस को जब आप तीन से गुना कीजिएगा तो आपका समथिंग आ जाएगा यहाँ पर दस सौ उनतीस, ठीक है। लेकिन अगर आप तीन नहीं रख के आप यहाँ पर चार रख देते हैं, ठीक है, तो आपको यहाँ पे भी चार रखना होगा, तो तीन सौ चौवालीस हो जाएगा ये, ठीक है। तो तीन सौ चौवालीस को जब आप चार से गुना कीजिएगा तो कितना आ जाएगा यहाँ पर, लगभग लगभग आपका तेरह सौ छिहत्तर, यानी कि one thousand three hundred seventy six आ जाएगा, जो कि इससे बड़ा हो जाएगा। तो इसलिए हम लोग थ्री ही रखेंगे यहाँ पर, ठीक है। क्या रखेंगे, थ्री रखेंगे। तो इधर भी आपको थ्री रखना होगा, तो क्या हो जाएगा, तीन सौ तैंतालीस है, तीन सौ तैंतालीस को जब आप तीन से गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा आपका दस सौ उनतीस। तो यहाँ पे दस सौ उनतीस लिख दीजिए, ठीक है। गुना करके आप चेक कर सकते हैं। माइनस करेंगे तो क्या हो जाएगा, दस में से नौ गया एक, नौ में से दो गया सात, और ये ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है, कैंसिल। अब आपका यहाँ पे सेवेंटी वन आ गया और इधर दो ज़ीरो है, तो इस दो ज़ीरो को आप यहाँ पर नोट कर दीजिए, ठीक है। और ये यहाँ पर जो तीन है इसको आप ऐड कर दीजिए, तो कितना हो जाएगा, तीन तीन छः चार तीन हो गया, ठीक है, तीन सौ छियालीस हो गया। अब यहाँ देखिए, यहाँ पर है तीन सौ छियालीस। अब यहाँ पर तीन सौ छियालीस में अगर आप दो यहाँ पर ऐड कर देते हैं, ठीक है, दो, तो बन जाएगा चौंतीस सौ बासठ, ठीक है। और यहाँ पे जब दो रखेंगे तो इधर भी आपको दो रखना पड़ेगा, तो जब इसको आप गुना कीजिएगा दो से तो आपका आंसर आएगा उनहत्तर सौ चौबीस, यानी कि sixty nine hundred twenty four आ जाएगा, सिक्स नाइन टू फोर। लेकिन अगर आपने यहाँ पर दो की जगह तीन रख दिया तो आपको यहाँ भी तीन रखना होगा, तो तीन रखेंगे तो जब गुना करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा फाइव डिजिट, मतलब ten thousand three hundred eighty nine के समथिंग आ जाएगा। तो यहाँ पर हम लोग रखेंगे कितना, दो रखेंगे, ठीक है। तो जब हम लोग दो रखेंगे तो यहाँ भी आपको क्या रखना होगा, दो ही रखना होगा, ठीक है। तो अब आप दो रखिएगा तो कितना हो जाएगा, गुना करके इसको आप गुना करिएगा तो आपका आंसर लगभग लगभग आ जाएगा सिक्सटी नाइन हंड्रेड ट्वेंटी फोर आ जाएगा, ठीक है। अब आप इसको माइनस कर दीजिए तो दस में से चार गया छः और नौ में से दो गया सात हो जाएगा, और ये हो जाएगा दस में से नौ गया एक, ये कट जाएगा, एक सौ छिहत्तर बच गया। चूँकि हमारा ज़ीरो ख़त्म हो चुका है। अगर और हमें निकालना होता है, चूँकि पॉइंट के बाद हमने थ्री प्लेसेस तक निकाला है, अगर हमें फोर प्लेसेस निकालना होता तो एट ज़ीरो डालते, तब हमें और दो ज़ीरो आता, फिर हम लोग यही कंटिन्यू आगे प्रोसेस करते जाते। चूँकि यहाँ पर हमारा हो जाएगा वन पॉइंट सेवन थ्री टू, ठीक है। लेकिन हमें क्वेश्चन में क्या कह रहा था कि क्वेश्चन में हमें कह रहा था टू प्लेसेस तक निकालने के लिए, तो इसलिए हम लोग वन पॉइंट सेवन थ्री टू जो हो गया हमारा, तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे वन पॉइंट सेवन थ्री, ठीक है, यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब आते हैं टेंथ, सॉरी ये आपका नाइन्थ है ना। टेंथ में क्या कह रहा है, इवेल्युएट करना है आपको, टू पॉइंट एट का वैल्यू निकालना है, correct up to two places of decimal. देखिए टू पॉइंट एट का निकालना है रूट, ठीक है। तो देखिए कैसे निकालेंगे, सेम काम यहाँ पे करना है, चूँकि हम लोग को दसवां में निकाल कह रहा है निकालने के लिए स्क्वायर रूट ऑफ 2.8 निकालना है, ठीक है। तो देखिए 2.8 में क्या करना होगा आपको, 2.8 लिखेंगे यहाँ पर, ठीक है।
लॉन्ग डिवीज़न करने के लिए मैंने बताया आपको पहले भी कि पॉइंट के बाद चूंकि एक डिजिट यहाँ पे है तो आपको इसको क्या करना होगा, ज़ीरो यहाँ पर रख के और इवन बनाना होगा, यानी कि पेयर्स में बनाने के लिए आपको इवन बना देना है इसको, ठीक है। तो जैसे देखिए यहाँ पर कितना निकालना है आपको, यहाँ पर क्वेश्चन में कह रहा है कि आपको निकालना है टू प्लेसेस, तो टू प्लेसेस निकालने के लिए कहा जा रहा है तो आपको निकालना होगा थ्री प्लेसेस का, ठीक है। तभी तो आप उसको टू प्लेसेस में फिर राउंड ऑफ कीजिएगा। तो थ्री प्लेसेस निकालने के लिए आपको पॉइंट के बाद छः ज़ीरो चाहिए, जिसमें से दो ज़ीरो तो ये हो गया, दो अंक ये हो गया, ठीक है। तो दो ज़ीरो और देंगे और एक दो ज़ीरो और, यानी कि एक दो तीन चार पाँच, पाँच ज़ीरो दे के हम लोग छः यहाँ पर पूरा देंगे, ठीक है। तीन पेयर हम लोग को पूरा देना है यहाँ पर, तो एक दो तीन पेयर हो गया और ये ज़ीरो, ठीक है। अब हम लोग इसका काम करेंगे। अब काम करेंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ पर टू है तो यहाँ पर आप वन रखेंगे ऑब्वियसली, ठीक है। वन का स्क्वायर वन हो जाएगा, दो में से एक गया एक आ जाएगा, और यहाँ पर एट्टी है तो यहाँ पर एट ज़ीरो नोट कर दीजिए। और ये पॉइंट के पहले का जो डिजिट था वो ख़त्म हो चुका है, पॉइंट के इधर का हमने नोट कर दिया है, तो इस पॉइंट को यहाँ पर नोट कर दीजिए, ठीक है। अब ये वन अपन जोड़ दीजिएगा तो कितना होगा, टू हो जाएगा। अब यहाँ पर कौन सा नंबर उतारेंगे, देखिए अगर आप यहाँ पर फाइव उतार देते हैं तो पच्चीस बन जाएगा। अब पच्चीस को पाँच से गुना करेंगे तो एक सौ पच्चीस हो जाएगा। छब्बीस रखेंगे तो यानी कि छः रखेंगे तो छब्बीस हो जाएगा। छब्बीस को जब छः से गुना करेंगे तो लगभग आपका कितना हो जाएगा, वन हंड्रेड फिफ्टी सिक्स के लगभग हो जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर आप यहाँ पर सेवन रख देते हैं तो ये सत्ताईस बन गया, और सत्ताईस को जब सात से गुना करेंगे तो वन हंड्रेड एट्टी नाइन के लगभग आ जाएगा, ठीक है, जो कि इससे बड़ा हो जाएगा। तो आप यहाँ पर क्या रखेंगे, सिक्स, तो यहाँ भी आपको सिक्स रखना होगा, ठीक है। तो अब क्या हो जाएगा, देखिए अब ये बन गया छब्बीस, और छब्बीस को जब आप छः से गुना करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा वन हंड्रेड फिफ्टी सिक्स, ठीक है। माइनस कर दीजिएगा तो कितना हो जाएगा, दस में से हो गया चार, नौ में से पाँच, सॉरी सात में से पाँच गया दो, और ये तो आपका कैंसिल हो गया, कट गया। अब इस छः को आप ऐड कर दीजिए तो छः छः बारह के दो हासिल एक बत्तीस हो गया, ठीक है। अब चूंकि अस्सी का काम हो चुका है तो अस्सी के बाद ये जो दो ज़ीरो है इसको यहाँ नोट कर दीजिए तो कितना हो जाएगा। अब यहाँ पर हम लोग देखिए किससे लगाएंगे, चूँकि यहाँ पर है थ्री टू और यहाँ हमें लाना है लगभग लगभग ट्वेंटी फोर, तो आप एक अप्रोक्सीमेट यहाँ पर आप वैल्यू एट रख के देखिए तो ये थ्री हंड्रेड ट्वेंटी एट बन गया। और जब थ्री हंड्रेड यहाँ एट रखेंगे तो आपको यहाँ भी एट रखना होगा, तो जब थ्री हंड्रेड ट्वेंटी एट को जब एट से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो आपका आंसर आ जाएगा लगभग लगभग two thousand six hundred twenty four आ जाएगा। ये ज़्यादा हो जाएगा यहाँ पर, तो इसलिए हम लोग चूँकि हम लोग को चौबीस सौ से कम चाहिए तो हम लोग एट न रख के सेवन रखेंगे, और सेवन रख के जब हम लोग यहाँ भी सेवन रखेंगे तो गुना करके देखेंगे तो लगभग बाईस सौ नवासी के लगभग आएगा, ठीक है, दो हज़ार दो सौ नवासी, ठीक है। तो आपको क्या करना होगा, यहाँ पर ये सेवन रखेंगे और इधर भी सेवन रखेंगे और यहाँ पर आपको आंसर आ जाएगा इसका लगभग two thousand two hundred eighty nine. अब माइनस कर देंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए चौबीस सौ है, इसमें से जब माइनस करेंगे तो दस में से नौ गया तो एक बचेगा और नौ में से आठ गया एक और तीन में से दो गया एक, ठीक है, ये कट जाएगा। अब ये दो ज़ीरो एट्टी, दो ज़ीरो का हो गया काम। अब ये दो ज़ीरो यहाँ उतार दीजिए, तो इसको सेवन को आपको ऐड कर देना है, तो सात सात चौदह के चार हासिल, एक तीन और तीन, तीन सौ चौंतीस हो गया। अब तीन सौ चौंतीस यहाँ पे है, अब कौन सा नंबर लगाएंगे, देखिए यहाँ पे आपको मैंने बताया था दो क्या है ग्यारह, इधर तीन है, तो आप एक्रो तीन से अगर ग्यारह में भाग लगाने के लिए कहा जाएगा तो आप कितना लगाएंगे, तीन तिया नौ, ठीक है, तीन लगाएंगे, है ना। तो यहाँ पर तीन सौ चौंतीस है तो यहाँ भी आप तीन रख के चेक करिए, ठीक है, पहले चेक करना है आपको, गुना करके चेक कीजिए। तीन सौ चौंतीस हो गया, यहाँ पे तीन रखेंगे तो three thousand three hundred forty three बन जाएगा ये। अब इसको जब आप थ्री से गुना करेंगे यहाँ रख के थ्री, तो कितना हो जाएगा, लगभग दस हज़ार उनतीस के लगभग आ जाएगा, टेन थाउजेंड ट्वेंटी नाइन आएगा। लेकिन अगर आपने थ्री न रख के फोर रख दिया यहाँ पर, और इधर भी आपको फोर रखना होगा तब, तो जब आप गुना करेंगे तो ये लगभग लगभग बहुत ज़्यादा हो जाएगा, ट्वेल्व थाउजेंड से भी ज़्यादा हो जाएगा, थर्टीन थाउजेंड के लगभग आ जाएगा। तो हम लोग यहाँ पर थ्री ही रखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जब हम थ्री रखेंगे तो हमें गुना यहाँ पर थ्री से ही करना होगा, ठीक है। तो आपका आंसर आ जाएगा टेन थाउजेंड ट्वेंटी नाइन। अब माइनस कर दीजिए इसको, तो माइनस कर दीजिएगा तो कितना होगा, दस में से नौ गया एक, नौ में से दो गया सात, और ये हो जाएगा ज़ीरो, तो ज़ीरो में से ज़ीरो गया ज़ीरो, वन में से ज़ीरो गया वन, ये कैंसिल हो जाएगा, वन थाउजेंड सेवेंटी वन, ये बच गया आपका। कोई बात नहीं, इससे ये बचने से कोई आपको फ़र्क नहीं पड़ेगा। अगर आपको फोर डिजिट फोर प्लेस तक निकालना होता तो फिर ये दो ज़ीरो यहाँ पर करते और आगे प्रोसेस करते। वन पॉइंट सिक्स सेवन थ्री हो गया, तो यहाँ पर आप लिख दीजिए, चूँकि आपको क्वेश्चन में कहा जा रहा है टू ही प्लेस तक का निकालना है आपको, तो वन पॉइंट सेवन सिक्स ये हो गया आपका आंसर। आपको पता है कि अगर मान लीजिए यहाँ पर एट होता या फाइव से बड़ा होता तो ये इसमें ऐड होके one point seven eight, one point six eight हो जाता है, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो गया। अब यहाँ पे जो ट्वेल्व है उसमें कहता है find the length of each side of a square whose area is equal to the area of a rectangle of length इतना मीटर्स एंड ब्रेथ इतना मीटर। उस find the length of each side of the square, आपको क्या करना है कि उस स्क्वायर uh, का साइड निकालना है जिसका एरिया बराबर होगा एक रेक्टेंगल के एरिया के, और रेक्टेंगल की जो साइड है वो लेंथ और ब्रेथ दिए दिया है आपको। तो पहले रेक्टेंगल का एरिया निकालिए। देखिए बारह में क्या करना है आपको, लेंथ दिया हुआ है आपका कितना, तेरह दशमलव छः, तेरह पॉइंट छः दिया हुआ है, तेरह पॉइंट छः मीटर, और ब्रेथ कितना दिया हुआ है तो ये आपका दिया हुआ है तीन पॉइंट चार मीटर, ठीक है। तो एरिया बराबर क्या हो जाएगा, एरिया बराबर हो जाएगा क्या, थर्टीन पॉइंट सिक्स मीटर गुने थ्री पॉइंट फोर मीटर। अब आप इसको गुना कीजिए तो आपका आंसर आ जाएगा forty six point two four, ठीक है। अब ये आपको क्या करना है, साइड ऑफ स्क्वायर निकालना है, साइड ऑफ स्क्वायर, ठीक है। तो आपको पता है कि चूंकि एरिया जो है इसका रेक्टेंगल का उतना ही आपका साइड स्क्वायर का भी एरिया होगा, तो एरिया ऑफ स्क्वायर यहाँ पे आपको मिल गया है, ये आपका क्या हो जाएगा एरिया ऑफ स्क्वायर, ठीक है, दोनों बराबर ही है। तो आपको क्या करना है यहाँ पर साइड ऑफ स्क्वायर निकालने के लिए इसका आपको स्क्वायर रूट निकाल देना होगा, चूँकि एरिया का स्क्वायर रूट निकालना होता है। तो ये कितना हो जाएगा देखिए, अब 46.24 का आपको निकालना है क्या, स्क्वायर रूट निकालना है, तो आप इसको निकाल दीजिए, ठीक है, यहाँ से इसको पेड़ लगा दीजिए, ठीक है। सिंपली यहाँ पर क्या करना है, 46 है तो आप यहाँ पर कौन सा नंबर रखेंगे, फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव होता है, सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स होता है, सेवन सेवन फोर्टी नाइन होता है, तो सिक्स रखिए, तो सिक्स रखिएगा तो सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स हो गया, माइनस कर दीजिएगा तो ज़ीरो वन और ये टू फोर उतार देना है, क्योंकि ये टू फोर पॉइंट किधर है तो इसे पॉइंट आ जाएगा, सिक्स ऐड कर दीजिए तो ट्वेल्व हो गया। अब यहाँ पर क्या रखेंगे, एट रखेंगे तो क्या हो जाएगा, एट रखेंगे तो यहाँ पर एट रखना होगा, एक सौ अट्ठाईस को आठ से गुणा कीजिए, अट्ठे अट्ठे चौंसठ, बारह अट्ठे छियानवे, छः एक सौ दो हो जाएगा। तो ये आप माइनस कर दीजिएगा तो ये कैंसिल हो जाएगा सारा का सारा। अब सिक्स पॉइंट एट है तो यहाँ पर आप रख दीजिए सिक्स पॉइंट एट मीटर, यही आपका आंसर हो गया, ठीक है। तो जो आपका क्वेश्चन था एक्सरसाइज 3F का एक से लेकर बारह तक वो सॉल्व हो चुका है, ठीक है। अगली वीडियो में हम लोग जो आगे के एक्सरसाइज हैं उनको हम लोग सॉल्व करेंगे, जिसमें हम लोग एक स्क्वायर रूट ऑफ फ्रैक्शंस के बारे में जो प्रॉब्लम्स होंगे उनको सॉल्व करेंगे। फ्रैक्शंस का यानी कि भिन्न का स्क्वायर रूट वर्गमूल कैसे निकालते हैं, ठीक है। तो अगली वीडियो में हम लोग लोग एक्सरसाइज थ्री जी को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताइए, समझ में अगर आया है तो भी, और अगर नहीं कुछ समझ में आया हो तो भी आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मेरा टेलीग्राम आप ज्वाइन करके वहाँ पर भी आप मुझसे डायरेक्टली कन्वर्सेशन कर सकते हैं, ठीक है। मेरे इंस्टाग्राम को फॉलो कर लीजिए, ठीक है। और अगर हमारे चैनल यूट्यूब को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप यूट्यूब पर हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को अपने दोस्तों से ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर आपसे अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया।